Universal health and fitness practices. हम ये देखते हैं कि Cross Cultural Psychology ने स्टडी ये भी किया है कि पूरी दुनिया में ऐसी कौन सी प्रैक्टिसेस हैं जिनका फिट रहने से, हेल्दी रहने से ताल्लुक़ है। उनमें एक चीज़ जो Cross Cultural Psychology के लिए रेलेवेंट है, हमने पहले बात की ना न्यूट्रिशन की, हेल्थ के कॉन्सेप्ट की, बीमारी में हम क्या करते हैं, तो उस कॉन्सेप्ट को भी हम आगे लेके चलेंगे, किस कैसे हीलर्स होते हैं, ये बातें हम कर चुके हैं। हम ये देख रहे हैं कि हम जनरली फिट रहने के लिए किसी कल्चर में क्या चल रहा होता है। इंटरनेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से, ग्लोबल कम्युनिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्रॉस कल्चरल अंडरस्टैंडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से एक प्रैक्टिस जो कि पूरी दुनिया ने एक्सेप्ट कर ली है और अडेप्ट कर ली है, वो है योगा। और ये पाकिस्तान में इंटरनेशनल योगा डे पिछले दिनों मनवाया गया। मुझे तो इत्तेफाक से ये पिक्चर नज़र आई and then I realized all kind of people from all classes, from all countries are doing yoga, although it originally came from one culture. And there is the original Buddhist yoga and there was the original yogi होते थे, क्योंकि it was part of the religion, the ancient religion of India which was Hinduism. तो उनके जो योगी होते थे, they had the science of yoga. उसका एक स्पिरिचुअल पर्पस भी था, उसमें माइंड, बॉडी और दुनिया को अलाइन रखने का मकसद था। It had a spiritual basis, yoga की जो साइंस है। लेकिन अब वो हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा होती है, लेकिन ऑफ कोर्स साइकोलॉजिकल हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी होती है। हम खुद बहुत दफ़ा मैं लोगों को रिकमेंड करती हूँ कि आपका इलाज दवाई में नहीं है, आपका इलाज अपने आप को पुरसुकून रखने में है। तो आपको एक ऐसी साइंस चाहिए जो बॉडी और माइंड को हर लेवल के ऊपर आपको हेल्दी रखे, या आपकी हेल्थ, जो हेल्थ के प्रॉब्लम हो रहे हैं उसको वो ठीक करे। तो उसके लिए yoga is one of the recommended things. Her culture में योगा फैल चुकी है और इसको लाहौर के अंदर ही मुझे ये पता है कि बहुत से योगा इंस्ट्रक्टर्स हैं, बहुत से लोग पार्क में योगा कर रहे होते हैं, बहुत से क्लब हैं और बहुत सी प्राइवेट स्टूडियो हैं जिनके अंदर लोग ये करते हैं, और कुछ लोगों ने ज़ाती तौर पे इसको उम्र भर की प्रैक्टिस बनाया है। और इसके बेनिफिट्स भी मैंने ख़ुद फ़र्स्ट हैंड एक्सपीरियंस ख़ुद भी किए हैं, और क्योंकि हम लोग भी उन लोगों में से हैं जो ओपन एयर में भी और घर में भी योगा को एक हेल्थ प्रैक्टिस के तौर पे करते हैं। और मैंने हमारे घर में एक ट्रेंड योगा टीचर मौजूद हैं जो नेपाल से सीख के आई थी। तो यहाँ पे बहुत से लोग हैं जो बाहर से इधर उधर से सीख के आए हैं और उन्होंने आगे लोगों को सिखाया है। ये एक इंटरनेशनल प्रैक्टिस बन गई है। So you can actually join cross culturally an international community which believes that fitness, yoga can improve fitness.
Universal health and fitness practices में एक और चीज़ है जिसे ची कुंग कहते हैं। इसको डिफरेंट तरीक़ों से स्पेल किया जाता है। ची क्यू आई से भी लिखा जाता है, सी एच आई से भी। ची जो है उसका मतलब होता है energy, the energy in the universe. इसको एक ख़ास तरीके से आप अपने अंदर ला सकते हैं और जब वो आपके अंदर आ जाती है तो आप उससे बहुत अपनी बॉडी की हीलिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सो, ये भी एक ऐसी चीज़ है जो मैंने किसी टीचर से, वो चाइनीज़ टीचर थे, मलेशिया से आए थे, मैंने उनके साथ करके सीखी। एंड आई नोटिस जब आप इंटरनेशनली ट्रैवल करें तो इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स पे कभी कोई जापानीज़, कभी कोई चाइनीज़, कभी कोई कोरियन, और कभी आपको नहीं पता कि उनकी क्या नेशनैलिटी है। वो in between travel, business meetings, busy work, what they do is they do this kind of fitness exercises, they do this flow. और चीकुंग में ये होता है कि आप empty your mind, breathe through your nose, exhale through your mouth, like smile from your heart. And then you imagine that when you breathe, the light is entering the body, रोशनी जा रही है, और जब आप सांस निकाल रहे हैं तो जो कुछ टॉक्सिक थे, वो एक डार्क है, धुआं है, वो बाहर निकल रहा है, तो आपकी बॉडी प्योरीफाई हो रही है। ये सुनने में बड़ी सिंपल लगती है और करने में भी सिंपल है, लेकिन ये करके पता चलता है कि इससे आप कितना ज़्यादा बेनिफिट कर रहे हैं। सो, इसमें आपको बूढ़े लोग भी करते नज़र आ रहे हैं, ओपन एयर में करना इसको ज़्यादा अच्छा होता है। और ये करने के बाद कुछ चालीस स्टेप चलते हैं, हाथों को आपस में रगड़ते हैं और फिर वो हाथ जो है वो आप इस तरह करके अपनी बॉडी पे फेरते हैं, क्योंकि अब वो जो ची है, वो एनर्जी है, वो आपके अंदर और ये योगा में भी होता है कि दोनों हाथों को रगड़ते हैं, एक हाथों में गर्मी सी क्रिएट होती है और उसके बाद उसको आप अपने जिस्म से छूते हैं। तो ये एक system of coordinated body posture and movement है, ब्रीदिंग है और मेडिटेशन है। और ये health, spirituality and martial arts में भी एक्चुअली ट्रेनिंग वाले भी चीकुंग जो है वो करते हैं। दुनिया अब एक ग्लोबल विलेज है, दुनिया अब एक ऐसी जगह है जो एक दूसरे से कनेक्टेड है। कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो कहीं हो रही हो और बहुत से दूसरे मुल्कों तक ना पहुंच जाए। लेकिन ये बात शहरों के लिए ठीक है, ये बात छोटे इलाके, गांव, पहाड़ों, रिमोट एरियाज़ के लिए उतनी ज़्यादा नहीं है, क्योंकि उनको ग्लोबल विलेज तक उनके पास सोशल मीडिया, इंटरनेट और फ़ोन तो आ गए हैं, लेकिन जो कुछ वहाँ पे ज़िंदगी है वो शायद पूरी बाकी दुनिया को नहीं पता कि हमारे मुल्क के हिस्से में क्या एक्चुअल ज़िंदगी है, क्या एक्चुअल कल्चर है। लेकिन इसीलिए ये जो हेल्थ की प्रैक्टिसेस हैं, फिटनेस की, ये ऐन मुमकिन है कि आप।
कैलाश कबीले में जाएं या स्कर्दू में जाएं या किसी जजीरे पे जाएं सिंध के, जहाँ पे लोग मछलियाँ पकड़ते हैं, तो आपको कुछ और भी फिटनेस की प्रैक्टिस नज़र आए जो कि उनके कल्चर में हो रही हैं। ये इंडिजिनस फिटनेस practices होती हैं। हमारे यहाँ पहलवानों के अखाड़े होते थे, उसका मतलब ये नहीं कि वो लोग पहलवानी करते थे, उसका मकसद ये होता था कि लड़के ख़ासतौर पे जब बड़े हो रहे हों तो उनका जहन, उनका जिस्म भी हेल्दी है, उनका जहन भी, और बढ़ते हुए जहन के अनहेल्दी होने के बहुत से इम्कानात होते हैं, बुरे इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, वो अपनी हेल्थ खो बैठते हैं। तो उसके लिए ये एक पूरा सिस्टम था फिटनेस का कि वो वहाँ जाके कसरत करते थे, वेट लिफ्टिंग करते थे, और ये और भी बहुत से कल्चर्स में पाया जाता है। तो हर कल्चर की अपनी विजडम है फिटनेस के हवाले से, जिसके बाद आपको मेडिकल साइंस की नहीं, एक्चुअली फिटनेस की प्रैक्टिस को हर कल्चर के अंदर अडाप्ट करने और समझने के से फ़ायदा होता है। और यही Cross Cultural Psychology की अप्रोच है फिटनेस और वेलबींग की तरफ।